फर्सबाइट की खबरी लगातार देखने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और पैल आइकॉन को दबाएं इस खबर के प्राय जग है KMC Health City and KMC Cancer Institute उत्तरी भारत का आधुनिक्तम सुविधाओं से यूगत चिकित सा संस्थान बाकपत रोड मेरट नमस्कार मैं हूँ रवी शर्मा और आप देख रहे हैं FirstPight.tv हात्रस की बेटी मर गई तो इतना बखेडा खड़ा हो गया लेकिन रेप के आरूपी शराम माफिया पर पुलिस महरबान है मोटी रिश्वत खा रखी है रोज कभी इधर तो कभी उधर टहला दिया जा रहा है क्या इंसाफ के लिए अब मुझे भी मरना होगा यह दर्द मेरट के खरखोदा थाना छेतर की लोहिया नगर की पिडित यूति का है परिशान वे सिस्टम के चकर काटते काटते ठक चुकी इस यूति का अब कहना है कि अब वह अपनी गोहार कमिशनर से लगाएगी यदि आठ दिन में शराब माफिया को गिरपतार ने किया गया तो वह परिवार समित कमिशनर के सामने ही आत्महत्य कर लेगी आज जब फस्ट बाइट ने सियो किठोर देवेश कुश्वा से इस बारे में बात की तो उन्होंने भी शराब माफिया बताय जा रहे आरोपी के बाबद बेहत सम्मान जनक लहजे में बात की सियो ने कहा कि कुछ समय पूर भी उन्हें ग्रपतार कर जेल भेजा गया था उनकी बराबर तलाश की जा रही है हात्रस के बाद एक आये कि उत्तरप्रदेश में बलात कार की घटनाओं के सामने आने की घटनाएं आम हो गई है ताजमामला मेरिट के खरकोदा थाना चेतका है लोहिया नगर निवासी इस मुस्लिम यूवती का आरोप है कि 20 दिन पहले शराम माफिया पाशा उसे घर से ले गया था उसने अपने साथी के साथ उससे रेप किया इस पर खरकोदा थाने में पाशा के खिलाब बलातकार जैसी गंभीर धारों में मुकदमा जरूर दर्ज किया गया लेकिन 18 दिन बाद भी शराम माफिया पर पुलिस हाथ नहीं डाल पाई है परिशान यूवती वे परीजनों का सीधा आरोप है कि वह एस सो खरकोदा के साथ घूमता रहता है पाशा ने पुलिस को मोटी रिश्वत खिलाई है जिस कारण उस पर पुलिस हाथ नहीं डाल रही है आए पहले सुनते हैं पीड़ी त्यूवती की कहानी उसी की जुवाने बस यहीं काम रह गया मेरा क्या सारी चम्सेगिरी में लग गए इनकी क्या गुंडों का यही होता रहेगा कोई पकड़ने का नहीं है चिसके खिलाब मुगत्मत रहा है कौन मेरा णिखञाई 500 और इंका भाई है जहाड बाब सब्लाइता चार्चर कर रहे घर से बाहा निकलना है यह शराब माफ्या ख़र प्रोप खाब करता है घर बहों सा यह बहुत स्कार्षॏ को बनुकों कि लिए बेच कई परेस्ट कि पर देखिए को कि यहां कुछ नीच कर रहे हैं उसके खिलाब कि 18 दिन में किसी मुझरिम को पकड़ा नहीं जाता आगे किसी के बसकी नहीं है उसे पर ना कभी कह देते हैं सियों के पास मिलो कि यही काम रह गया है बस कि हाथ रस्में जो लड़की मरी वो मर ग इस बारे में जब CEO किठोर, देवेश कुछवाह से बात की गई तो उन्होंने यह जान करी गई महिला ने वियोग पंजी कित कर आया है, जिसमें गंबीर धाराएं लगी है, दुसकरम क्या रूप है, उस पर सहजाद पाशा की गरफदारी के प्रयास की जा रहे हैं, सहजाद पाशा घर छोड़ के बहुत दिन से खरार है, काफी समय से खरार चल रहा है, अन्य मुकदमों मे हैं भी उसकी तलास है, और हमारी टीमें लगी हुई है, जल्द जल्द गरफदार करके उसको चेलते जा जाएगा, सहजाद पाशा का प्रोफाइल क्या है, शहजाद पाशा अपराधिक गरफदियों में लिपत रहा है, पूर में कैफी मुगदमे हैं उसके खिलाफ, एच- इस ख़बर में आज इतना ही आते, तिरिया फस्ट बाइट टॉट इवे, नमस्कार झाल झाल झाल